दोस्तों कतर में भारती नोसेनकों को मौत की सिजाया सुनाई गई है उनके लिए अपील दायर की थी भारत सरकार ने लेकिन दोस्तों उस पर विचार करना तो छोड़ दीजिये ततकाल कतर के नयायले ने उसको रिजक्त मार दिया सो भाविक है कि ये कोई जुडिशियल प्रोसेस नहीं जीयो पॉलिटिकल गेम खिला जा रहा है भारत की सामने है अब ये कतर है कबुतर की तरह कुटर कुटर कर रहा है लेकिन एक ना एक दिन इस्ती गरदन मरोडी जाएगी आप पकाल लिखके रख लीजिये आज ही कारण दोस्तों यह है कि जीरे का दुनिया में सबसे बड़ा उत्पदक कौन है भारत साथ में हम सबसे बड़े एक्सपोर्टर भी हैं लेकिन हमारे अपने देश में जीरे के दाम डवल ट्रपल हो चुके हैं जीरा तो भहिया जी हमारे खाने का अभिन हिस्सा है इसके बिना छों जीरे की जरूरत बहुत ज्यादा पड़ती है भारत उनके लिए जीरे का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है अगले साल रंजान के महीने के लिए जीरा इंपोर्ट करते हैं वह भारत से दिसंबर महीने में ही ओर्डर आने चालू हो जाते हैं दो तीन महीने पहले ही वह दूद पिला रहे हैं भारत ने कम से कम कतर को जाने वाले जीरा के ऊपर बेन लगाना चाहिए हम कहते हैं आपको आधेकार खुरूप से नहीं लगाना मत लगाइए लेकिन भारतिजी ट्रेडर अपने लेबल पर तो कह सकते हैं कि सहाव हम कतर को जीरा नहीं देंगे बैसे दोस्तों जहां चाहा होती है वहां राह भी अपने आप निकल जाती है इसलिए भारत से दुश्मनी शिदत से निवा रहे कतर को भारत ने जीरा बेजना चाहिए अथवा नहीं आप अपने विचार इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईएगा और दोस् कमाने के लिए जोइन कर लीजिए आत्मने वर इंवेस्टर फ्यूचर्स एवब ऑप्शन्स कोर्स लेकिन ध्यान दीजिएगा अगले 46 दिनों के बाद हमारे तीनों कोर्सिस की फीस डबल डबल होने जा रही है इसी वीडियो के डिस्क्रप्शन बॉक्स में लिंक दी गई के अपना पसंदीदा आत्मने वर इंवेस्टर फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स अभी के अभी जोइन कर लीजिएगा